Hello everyone, welcome to GEO for you classes. आशा करता हूँ आप सभी लोग काफ़ी अच्छे होंगे। आज हम लोग मिल रहे हैं अपने नए टॉपिक के साथ, Plate Tectonic Theory. इसमें हम क्या, मैंने बताया था Geomorphology में Plate Tectonic Theory का काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल है, ना ही ना कि सिर्फ Geomorphology में भी, सभी चीज़ों में कह लो आप, ये Plate Tectonic Theory हर चीज़ में है। एक एक आ, होता नहीं है, एक लोग जैसे दो लोग बात कर रहे हो तो तीसरा हर चीज़ में घुसने की कोशिश करता है, या छोटे बच्चे होते हैं बड़ों की बातों में घुसने की हमेशा कोशिश करते हैं ना, ऐसे ही इसको मान लो हर चीज़ में घुसा है यार ये Plate Tectonic Theory. जितने भी लैंड फॉर्म्स देख रहे हो आप अपने एट प्रेजेंट, जितने भी चीज़ें होती हैं वो सब इसी की वजह से Plate Tectonic Theory. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थ्योरी है, और इसको हम यूँ समझ लेंगे क्योंकि हम तो ठहरे इंटेलिजेंट बच्चे, है ना। तो इसमें हमें सबसे पहले देखना है कि modern tectonic theory took proper shape after 1960, यानी कि जो मॉडर्न अपनी टेक्टोनिक, आज की जो टेक्टोनिक थ्योरी है, ऐसा तो नहीं है कि एक थ्योरी दे दी और एक जैसे मैंने कोई थ्योरी दे दी तो बन के रेडी होगी और वो प्रॉपर तरीके से सब लोगों ने मान ली, नहीं, ऐसा नहीं है। बहुत से लोगों का काम है इस थ्योरी को बनाने में। किन किन चीज़ों का काम है, जैसे किसी कोई कॉन्सेप्ट इस थ्योरी से ले लिए, कुछ कॉन्सेप्ट इस थ्योरी से ले लिए, दो लोगों ने आके ये बता दिया, इन दो साइंटिस्टों ने आके, इन सभी के जो आपस में कहते हैं ना कि एक मुट्ठी कितनी वो हो जाता है, पावर आ जाती है ना, इसी तरीके से अगर मिलजुल के काम करें तो काम तो success होना ही है। इसीलिए सबके मेल जोल का काम है। किन किन लोगों का मेल जोल का काम है थोड़ा उसको जाने कि modern tectonic theory took proper shape after 1916। Two important concept, दो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स के बारे में पढ़ते हैं। तो कॉन्सेप्ट्स ऑफ कन्वेक्शन करंट्स और sea floor plus sea floor spreading, इन दो के बारे में जानते हैं कि जो कन्वेक्शन करंट थ्योरी है ये किसने दी, Artherhomes ने। किसने? बाय Artherhomes. इन्होंने क्या बताया, mantle have converging and diverging limb. बस हमें इतना ही जानना है, हर चीज़ में घुसने की ज़रूरत नहीं है। क्या जानना है कि जो कन्वेक्शन करंट्स थ्योरी है, हमें टेक्टोनिक थ्योरी पढ़नी है, उससे पहले हम क्या जान रहे हैं, किन किन लोगों का योगदान है इसे बनाने में। तो दो थ्योरी सामने आई, कन्वेक्शन करंट थ्योरी और sea floor spreading. Convection current theory दी हमें बाय Artherhomes ने। इन्होंने क्या बताया, mantle have converging and diverging limb, यानी कि ये अपनी क्रस्ट है, इसके नीचे कुछ करंट्स चल रहे हैं, ये कन्वर्जिंग लिम्ब हो गए, ये डाइवर्जिंग लिम्ब।
कन्वर्जिंग लिम्ब से क्या होगा? कन्वर्जिंग लिम्ब से ये करंट्स हैं, ये हीट, ये हीट रेजिडुअल हीट की वजह से ये क्या है, करंट चल रहे हैं, ये आपस में ऐसे ऐसे कन्वर्जिंग कन्वर्ज हो रहे हैं, इसकी वजह से जो प्लेट्स हैं ये आपस में टकराएंगी, कोलाइड होंगी, और ये कुछ डाइवर्जिंग है, ये आपस में डाइवर्ज होंगी। तो क्या Structure बनाएंगी, किस तरीके से बनाएंगी, ये हम बाद में पढ़ेंगे। तो बस हमें इतना जानना है कि Artherhomes ने उनसे बताया कि मेंटल में कन्वर्जिंग लिम्स होते हैं जिसकी वजह से प्लेट्स मूव करती हैं। फिर दूसरा सी फ्लोर स्प्रेडिंग, ये हमें दिया Herry hess सर ने, इन्होंने, और later, later supported by Wynne and Matthews, and all of work together form the plate tectonic theory. Sea floor spreading क्या है इसे हम अलग से पढ़ेंगे इसके बाद, बस हम इतना जान लें किसने दिया, Herry hess ने, बाद में किसने सपोर्ट किया, वाइन एंड मैथ्यूज ने, and all of work together form the plate tectonic theory. मैंने बताया ना इन सभी लोगों के काम, मेल जोल के काम से हमें बनी हमारी Plate Tectonic Theory. अब हम डिटेल में पढ़ते हैं Plate Tectonic Theory के बारे में। तो इसमें हम पढ़ते हैं Plate Tectonic Theory के बारे में। अगर हम इसको देखें तो upper most layer of earth is the lithosphere and it is broken into segments called plates. Plates can be both oceanic and continental and are moving on the asthenosphere. इसका मतलब क्या है, इजी वे में समझते हैं क्या, कि जो हमने इंटीरियर ऑफ Structure पढ़ा था, our earth is divided into three layers, crust, mantle और कोर। अब जो क्रस्ट है वो भी ये हो गया कॉन्टिनेंट क्रस्ट और ये हो गया ओशनिक क्रस्ट। ये क्या कॉन्टिनेंट क्रस्ट और ये हो गया ओशनिक क्रस्ट। और जो ये वाला पार्ट है ये हो गया एस्थेनोस्फीयर। क्या हो गया, एस्थेनोस्फीयर, यानी कि अपर मेंटल। ये किसका पार्ट है, अपर मेंटल का। यानी कि जो ये दोनों प्लेट्स हैं किस पे ठहर रही हैं, फ्लूइड कर रही हैं, एस्थेनोस्फीयर पे। दो crust is divided into two parts, continent crust और ओशनिक क्रस्ट। और ये किस पे ठहर रही हैं दोनों प्लेट्स, एस्थेनोस्फीयर पे। और जो ये प्लेट्स हैं इनके बीच में क्रैक्स हैं, क्या है, क्रैक्स। इसीलिए ये प्लेट्स आपस में इधर उधर डगमगाती रहती हैं। तो जो ये इंटरेक्शंस होते हैं, ये तीन टाइप्स के इंटरेक्शंस हम पढ़ेंगे। There are three types of interactions. The first one is plates can collide, जब प्लेट्स आपस में टकराती हैं। प्लेट्स मूव अपार्ट, जब प्लेट्स आपस में दूर चली जाती हैं। And third one is plates can slide past one another, जब आपस में एक दूसरे से घसीटती हैं प्लेट। जैसे कि एक डायग्राम बना के आपको दिखाता हूं मैं। ये एक प्लेट है, ये एक प्लेट है, ये एक प्लेट है। ये आपस में क्या करेंगी, ये आपस में कोलाइड कर रही हैं। और कोलाइड का रीजन क्या है, कन्वर्जिंग लिम्ब।
बताया था ना इससे पहले कन्वर्जिंग और डाइवर्जिंग लिम्ब का कॉन्सेप्ट। और ये आपस में ट्रांस, ये क्या कर रही हैं, डाइवर्ज हो रही हैं। क्यों? क्योंकि जो ये नीचे डाइवर्जिंग लिम्ब की वजह से, किसकी वजह से? डाइवर्जिंग लिम्ब की वजह से ये आपस में डाइवर्ज हो रही हैं। तो ये हो गया कोलिजन और ये हो गया डाइवर्जेंस। इसके लिए कुछ स्ट्रक्चर बनाएंगी ना, यहां से अगर डाइवर्ज हो रही हैं तो आपस में कोलाइड करेंगी तो क्या बनाएंगी, माउंटेन्स बना देंगी। ये आपस में डाइवर्ज हो रही हैं तो क्या बनाएंगी, रिज बना देंगी। अब ये सब हम पढ़ेंगे कैसे क्या बना देंगी। सबसे पहले तो हम इजी वे में क्या समझ रहे हैं, प्लेट्स क्या होती हैं ये हमने समझा। दो टाइप्स की प्लेट्स हैं, ओशनिक क्रस्ट और कॉन्टिनेंट क्रस्ट। किस पे तैर रही है? एस्थेनोस्फीयर पे, दोनों ही। उसके बाद हमने तीन टाइप्स के इंटरेक्शन देखे, प्लेट आपस में टकराती हैं, आपस से दूर जाती हैं और आपस में घसीटती हैं, ट्रांस, ये ट्रांसफॉर्म होती हैं। अब हम पढ़ते हैं प्लेट्स कैन कोलाइड, इसको हम बाद में पढ़ेंगे क्योंकि इसमें और डिटेल्स में जाना है। अब हमें सबसे पहले पढ़ते हैं प्लेट्स मूव अपार्ट, जब आपस में प्लेट दूर जाती हैं, यानी कि इस तरीके से ये दो प्लेट हैं, ये आपस में कहाँ जा रही हैं, ये आपस में दूर जा रही हैं एक दूसरे से, नाराज हो गए हैं दोनों, ये दोनों गु-, नाराज हो गए हैं, गुस्सा हो गए हैं। दो दोस्त हैं, एक भाई इधर भाग रहा है और एक इधर, ऐसी तो होता है, तू घर जा भाई, मैं भी घर जाता हूँ गुस्सा होने के बाद। ये अपने घर जा रही है, ये अपने घर जा रही है, ये अपनी क्या है, ये प्लेट्स हैं, और जा घर क्यों रही हैं? दो दोस्तों की लड़ाई में एक तो कोई रीज़न होता ही है ना, रीज़न क्या है? डाइवर्जिंग लिम्ब, नीचे जो करंट चल रहे हैं, इन दोनों ने इनको अलग कर दिया, ये समझ लो। अब इसके पहले हम इसमें समझते हैं, ये जो अपना सबसे पहले क्या होता है, सबसे पहले जब जो डाइवर्जिंग लिम्ब का कॉन्सेप्ट है वो सबसे पहले क्या होता है, जो अपना ये हिस्सा है ये ना स्ट्रेच करता है, इसमें स्ट्रेचिंग होती है, जो कॉन्टिनेंट है वो गेट स्ट्रेच, स्ट्रेचिंग होती है। स्ट्रेचिंग होने के बाद क्या होता है, ये एक धीरे धीरे रिफ्ट वैली में कन्वर्ट हो जाता है। रिफ्ट वैली में कैसे, अफ्रीकन रिफ्ट वैली सुना होगा ना, तो ये धीरे धीरे रिफ्ट वैली में कन्वर्ट होता है। फिर और स्ट्रेचिंग होगी, जो इसकी और स्ट्रेचिंग होगी, तो ये अब किस में कन्वर्ट होगा, अब ये कन्वर्ट होगा थोड़े और बड़ी सी में। रेड सी आपने देखा होगा ना, जैसे अभी ये यहां तक था, अब ये और कन्वर्ट हो गया, तो ये क्या बन गया, ये रेड सी एग्जाम्पल है इसका, रेड सी बन गया। अब क्या होगा, अब और स्ट्रेचिंग होगी, ये प्लेट्स एक दूसरे से और दूर जाएंगे, तो क्या बनाएंगे, अब बनाएंगे प्रॉपर ओशियन। तो जो प्लेट्स आपस में डाइवर्ज होती हैं उसकी पूरी प्रोसेस है। प्रोसेस क्या है, पहले प्रोसेस जो अपना ये अपना लैंडफॉर्म है वो नीचे से क्या होगा, स्ट्रेच होगा, पहले से नीचे से उस पर प्रेशर पड़ेगा, प्रेशर पड़ने के बाद वो स्ट्रेच होगा, स्ट्रेच होने के बाद क्या होगा, स्ट्रेच होने के बाद रिफ्ट बनेगी, है ना। सबसे पहले ऐसा तो नहीं कि पूरा ही फट के पहले तैयार हो जाएगा, नहीं, जो प्रोसेस है नॉर्मल स्ट्रेच होता है, धीरे धीरे क्या होती है, रिफ्ट बनती है। रिफ्ट के बाद एग्जाम्पल उसका अफ्रीकन रिफ्ट वैली, उसके बाद रेड सी में, जैसे रेड सी एग्जाम्पल है, उसके बाद थोड़ा और स्ट्रेच होगा तो छोटा सी बनेगा, एग्जाम्पल उसका रेड सी। रेड सी की शेप देखिए ना, अब यही रेड सी आने वाले इन फ्यूचर में आपको पता है पूरे प्रॉपर का ओशन, ओशियन का वो ले लेगा रूप। यानी कि सोच रहे हो ये रेड सी अभी इतना है, ये धीरे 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 क्या पूरा बड़ा ओशन बन जाएगा। जैसे कि ये अपना ये है, ये एरिया है, ये प्लेट्स आपस में दूर जा रही हैं, आपस में दूर जा रही हैं, ये क्या हुई, अपलिफ्ट हुआ और क्या हुआ, स्ट्रेच हुआ, एग्जाम्पल बन, फिर, फिर क्या बना, रिफ्ट वैली। उसके बाद बना ओश, सी, सी के बाद क्या बनेगा, ओशियन। तो सबसे पहले रिफ्ट वैली बनती है, उसके बाद सी बनता है, इसके बाद ओशन मिलता है। इसका अगर हम एग्जाम्पल लें तो African rift valley, African rift valley, इसका एग्जाम्पल लें तो हम रेड सी, और इसका हम एग्जाम्पल लें तो अटलांटिक ओशन ले लो, अटलांटिक ओशन। इसी तरीके से ये सारी चीज़ें बनी हैं। अब हम पढ़ते हैं कन्वर्जेंस के बारे में, जब प्लेट आपस में टकराती हैं उनके बारे में। तो जैसे हमने डाइवर्जिंग इंटरेक्शन, इंटरेक्शन के बारे में पढ़ा, अब हम पढ़ेंगे कन्वर्जेंस इंटरेक्शन के बारे में, जब आपस में प्लेट्स कोलाइड करती हैं। तो इसे हम तीन टाइप्स में पढ़ेंगे कि एक तो जो प्लेट्स आपस में कोलाइड करती हैं, ये जो प्लेट्स हैं आपस में कोलाइड करती हैं, अच्छे से बना दूं है ना, ये प्लेट आपस में कोलाइड करती हैं, ये तीन टाइप्स की क्या करती हैं, एक तो ओ, ओ कोलिजन, यानी कि जब ओशियन और ओशनिक प्लेट आपस में कोलाइड करेगी, दूसरा जब ओशनिक प्लेट और कॉन्टिनेंटल प्लेट आपस में टकराएगी, और जब कॉन्टिनेंट और कॉन्टिनेंट प्लेट आपस में टकराएगी, तब क्या-क्या लैंडफॉर्म्स बनते हैं हम उसको जानेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं जब ओशियन और ओशियन प्लेट आपस में टकराती हैं तो क्या करती हैं। जब ओशियन और ओशियन प्लेट आपस में टकराती हैं तो एक सबडक्शन प्रोसेस का क्रिएट करती हैं, और उस सबडक्शन प्रोसेस से तीन चीजें क्रिएट होती हैं। क्या, एक ट्रेंच बनता है, एक आर्की एक्रेशनरी प्रिज्म बनता है, और एक आर्की पिलेगो बनता है। यानी कि ये दो प्लेट्स हैं, ये लैंडफॉर्म्स हैं, ये प्लेट्स हैं, ये नीचे क्या है, कन्वर्जिंग लेन। इन दो, इन, इन दोनों की वजह से क्या है, इन दो, इन दो, ये दोनों आपस में आ रहे हैं ये प्लेट्स। अब एक प्लेट भारी है, एक प्लेट हल्का होना ये तय है, दोनों बराबर तो नहीं हो सकती ना। तो जब लड़ाई होती है दो लोगों की तो एक का सर फूटना तो तय है। इसी तरीके से इसमें होता है, जब दो प्लेट आपस में टकराती हैं तो जो हल्की वाली प्लेट है वो नीचे चली जाती है और ऊपर वाली प्लेट इसके ऊपर चढ़ जाती है। मारपीट होती है ना जब, देखा है ना कैसे जो भारी पड़ता है वो ऊपर चढ़ के मारता ही रहता है। इसी तरीके से ये प्लेटें करती हैं, हल्की वाली नीचे, ऊपर वाली इसके ऊपर चढ़ जाती है, भारी वाली। तो जो ये वाला पॉइंट है, ये वाला पॉइंट, यहाँ पे क्या एक ट्रेंच बन जाता है।
क्या बन जाता है? ट्रेंच। और वहीं जब ये प्लेट आपस में टकराती है तो यहाँ, जहाँ का जो सेडिमेंट है वो इस, इस कॉर्नर पे इकट्ठा हो जाता है, उसको हम बोलते हैं एक्रेशनरी प्रिज्म, यानी कि सेडिमेंट्स अलोंग दी कोस्ट, यानी sediment along the trench, trench के पास जो सेडिमेंट्स इकट्ठे होते हैं उसे हम बोलते हैं एक्रेशनरी प्रिज्म। और वहीं जब ये प्लेट अंदर चली गई तो यहाँ पे ये मेल्ट होनी तय है, क्योंकि हीट है, रेजिडुअल हीट है, इस हीट की वजह से मेल्ट होनी तय है। फिर ये यहाँ से, यहाँ से निकलता है लावा और वो बनाता है आर्कीपेलागो। अब आर्कीपेलागो क्या होता है? A group of island. For example Andaman और निकोबार भी एक आर्कीपेलागो का एग्जाम्पल है। आर्कीपेलागो होता है ग्रुप ऑफ आइलैंड्स। तो ये ओ ओ कोलिजन का कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ ना। अब हम दूसरे पे चलते हैं, ओसी कोलिजन। जब ओशियन और कॉन्टिनेंट प्लेट आपस में टकराती हैं तब क्या होती हैं। जैसे हम इंडिया का एग्जाम्पल लें, अपने folded mountain along the coast. अगर हम इंडिया का एग्जाम्पल लें, ये अपना इंडिया है, जब ये वाली प्लेट अपनी ओशनिक प्लेट और कॉन्टिनेंट प्लेट आपस में टकराती है, ये कॉन्टिनेंट प्लेट होगी, ये ओशन प्लेट होगी, ये आपस में टकराएगी तो क्या बनाएगी? इस कोस्ट पे माउंटेन्स बनाएगी। वेस्टर्न घाट्स अपने है ना, वेस्टर्न घाट गुज-, अपने साउथ में गुजरात से लेके केरला तक, तो किसकी, किसकी वजह से है? ओशियन और कॉन्टिनेंट कोलिजन की वजह से। जब ये दोनों प्लेट आपस में टकराई थी तब पूरे वेस्टर्न घाट का डेवलपमेंट हुआ था। और भी हैं, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, वो भी कोस्ट में, रॉकीज, एंडीज, ये भी सब कोस्ट में। तो ये सबके किसकी वजह से हुए? ओशियन और कॉन्टिनेंट कोलिजन की वजह से। अब तीसरा जो है वो है अपना CC collision, continent continent collision, यानी कि जब कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट प्लेट आपस में टकराती हैं तब क्या होता है? तब बनते हैं highest type of mountains. Mountains बनना तो तय है, है ना, लेकिन ये सबसे ऊंचे माउंटेन्स बनते हैं सीसी कोलिजन से। हिमालयास किसका, किस, किसकी वजह से? सीसी कोलिजन की वजह से। कॉन्टिनेंट और कॉन्टिनेंट प्लेट आपस में टकराई तो क्या बने? हिमालयास। तो हाईएस्ट टाइप ऑफ माउंटेन्स। और ये सीस्मिक होते हैं, वॉल्केनिक नहीं होते हैं। ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉप वो है कि ये सीस्मिक होते हैं, वॉल्केनिक नहीं होते हैं, लेकिन but have features of the past volcanism. Example Karakoram have volcanic rocks. Karakoram range है ना अपनी, कहाँ पे? लद्दाख के भी ऊपर, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर पढ़ी थी ना हमने ट्रांस हिमालयाज में। जिसने नहीं पढ़ा हो वो इंडियन geography में जाके पढ़ ले, यहाँ वीडियो देखने के बाद पढ़ाई लिखाई करो यार, काम आएगी यही। तो ये होगी अपनी कन्वर्जन इंटरेक्शन कंप्लीट, और इसी के साथ अपना कंप्लीट होता है Plate Tectonic Theory भी। आशा करता हूँ इजीली आपको इजी तरीके से समझ आ गई होगी, और जो भी कॉन्सेप्ट समझ नहीं आते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बता दिया करो ताकि मुझे भी पता चल जाए। तो अब मिलते हैं हम किसी नेक्स्ट टॉपिक में, है ना, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।